Hello everyone, welcome to my channel evening garden. आज मैं आप लोग से ऐसे टेन टिप्स शेयर करने वाली हूँ जिससे आपके hibiscus की झाड़ की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी और आप साल भर इससे फूल भी ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली मिस्टेक हम लोग क्या करते हैं, रिपोर्टिंग। जैसे ही हम लोग नर्सरी से एक पौधे को ख़रीद कर लाते हैं उसे तुरंत से रिपोर्ट कर देते हैं। ये हमारी सबसे पहली और बड़ी गलती है। ये बात ध्यान में रखिए कि जब वो नर्सरी में था पौधा तब उसके अतराफ़ का एनवायरनमेंट, कंडीशन, टेम्परेचर वगैरह सब अलग-अलग था। अब जब वो हमारे यहाँ पर आया है तो उसका टेम्परेचर, कंडीशन, एनवायरनमेंट अलग है। तो नर्सरी से जब आप पौधा लाए तो कम से कम उसे एक हफ़्ता दिए ताकि वो उस कंडीशन को, एनवायरनमेंट को अडेप्ट कर सके। दूसरी बड़ी गलती हम लोग ये करते हैं कि पौधे को सही जगह पर नहीं रखते हैं, ऐसी जगह पर रखते हैं जहाँ पर डस्ट और पोल्यूशन मिलता है। ये सिर्फ hibiscus के पौधे के लिए नहीं, दूसरे पौधे के लिए भी है। अगर हम ऐसी कंडीशन में उसे रखते हैं तो उसके पत्तों के ऊपर डस्ट और पोल्यूशन एक्यूमुलेट हो जाएगा, जम जाएगा, जिसकी वजह से उसकी फोटोसिंथेसिस कम हो जाएगी, जिससे प्लांट की ग्रोथ और flowering पे इफेक्ट पड़ेगा। अब अगर आप ऐसी कंडीशन नहीं दे सकते जहाँ पर उसे अच्छा खुला एनवायरनमेंट, पोल्यूशन से दूर रखा जाए, तो आप तीन चीज़ें कर सकते हैं। या तो उसके ऊपर मिस्ट करें या फिर कच्चे कपड़े से उसके पत्ते पोंछे। अगर आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा hibiscus के पौधे हैं तो आप तीसरा काम ये कर सकते हैं कि पानी का अच्छा सा शावर करें आपके पौधों पे, जिससे वो अच्छी तरीके से साफ़ हो जाए, अच्छे से शावर करें। तीसरी गलती, सही सनलाइट में नहीं रखते हैं। मतलब hibiscus के पौधे को छः से आठ घंटे की डायरेक्ट सनलाइट ज़रूरी है, जिससे उसकी ग्रोथ और flowering बहुत अच्छी तरीके से होगी। अब अब अगर समर है तो आप hibiscus के पौधे के लिए ग्रीन नेट लगाएं, क्योंकि अगर उसे कम सनलाइट मिलेगी तब भी उसके मरने के चांसेस होते हैं और अगर ज़्यादा तब भी। चौथी बड़ी गलती जो हम लोग hibiscus के पौधे के साथ करते हैं वो है कंटेनर साइज़। आप देख सकते हैं मेरे गार्डन में कोई भी hibiscus का पौधा सेम कंटेनर साइज़ में नहीं है। एक पॉट में है सीमेंट के, तो एक प्लास्टिक के पॉट में है, तो कोई एक बकेट में है, तो कोई एक गैलन में है। अब मैं क्या करती हूँ, अगर मेरा पॉट सिक्स इंच पौधा अगर सिक्स इंच के गमले में नर्सरी से आया है तो दो इंच बढ़ा कर लेती हूँ, आठ इंच का गमला ले लेती हूँ। अब अगर आठ इंच के उसमें आया है तो और दो इंच बढ़ा कर ले लेती हूँ, क्योंकि अगर हम हमारे hibiscus के पौधे को ज़्यादा बड़ा वाला कुंडा ले लेंगे, पॉट ले लेंगे, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा रूट्स की ग्रोथ पर इफ़ेक्ट करेगा, ज़्यादा रूट्स की ग्रोथ होगी और ऊपर वाला पार्ट जो पौधे वाला पार्ट है वो ज़्यादा ग्रोथ नहीं करेगा। तो हमें ये ध्यान में रखना ज़रूरी है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने इसके लिए गलत पॉट साइज़ लिया है, इसके लिए इसमें रूट्स ज़्यादा से ज़्यादा बन गई है और प्लांट की ग्रोथ रुक चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर रूट रॉट होने के चांसेस है मेरे hibiscus के पौधे को।
आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा से ज़्यादा रूट्स इसमें नज़र आ रहे हैं। इसी वजह से hibiscus के पौधे के कंटेनर साइज़ को भी ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। फिफ्थ टिप जो hibiscus के पौधे के लिए है वो है pest control. Most common pest जो है वो है वाइट फ्लाइज, एफिड्स और मिलीबग्स। मेरे यहाँ पर मिलीबग्स बहुत ज़्यादा कॉमन है। अब इसका एक ही सोल्यूशन है और बहुत ही आसान है, वो है एक चमचा नीम ऑयल, एक चमचा लिक्विड सोप, एक लीटर पानी में मिलाए और हफ्ते में एक बार या फिर पंद्रह दिन में एक बार किसी भी कंडीशन में इसे स्प्रे करें, नहीं तो आपके पौधे पर मिलीबग्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। आप देख सकते हैं मेरे एक भी पौधे पर मिलीबग नहीं है क्योंकि मैं ये काम करती हूँ। सिक्स टिप hibiscus के पौधे के लिए है मेरी तरफ से रेकिंग। रेकिंग हर पंद्रह दिन में एक बार करें और रेकिंग करने के बाद में फर्टिलाइज़र किसी भी तरह डालें। इससे ये होगा कि आपकी सॉइल की पोरोसिटी बढ़ेगी और फर्टिलाइज़र से उसको हेल्थी न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टिप जो hibiscus के पौधे के लिए है वो है वाटरिंग। अगर पानी ज़्यादा रहेगा तो आपका झाड़ पौधा मर भी सकता है। आप यहाँ देख सकते हैं मैंने अभी अभी अपने पौधे को पानी दिया है और सारे का सारा पानी निकल गया है और थोड़ा भी जमा हुआ नहीं है। ये एक हेल्थी ड्रेनेज होल की निशानी है, इसके लिए उसके ड्रेनेज होल की भी ज़्यादा से ज़्यादा केयर करें। पौधे के लिए इंपॉर्टेंट है वो है पॉटिंग सॉइल। Hibiscus के पौधे को एसिडिक सॉइल पसंद है, मतलब उसका पीएच सिक्स पॉइंट होना चाहिए। अगर आपका पौधे का सॉइल एसिडिक नहीं है तो आप एक काम कर सकते हैं, पाँच ग्राम एलम उसमें एक लीटर पानी में मिला के डाल दे या फिर विनेगर को एक लीटर पानी में मिलाकर डाल दे। अब पॉटिंग सॉइल किस तरह से बनाना चाहिए वो है thirty percent garden soil, thirty percent compost, thirty percent cocopeat या फिर पीट मॉस, साथ में दस परसेंट एडिशनल चीज़ें जैसे बोनविल वगैरह वगैरह डाल सकते हैं आप। तो hibiscus के पौधे के लिए किस तरह से पॉटिंग सॉइल बनानी चाहिए वो भी मैं डिटेल वीडियो बना दूँगी। नेक्स्ट और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है फर्टिलाइज़र। Hibiscus के पौधे के लिए काउ डंग, गोट डंग, वर्मी कंपोस्ट, मस्टर्ड केक के स्प्रेस ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। लास्ट इंपॉर्टेंट hibiscus के पौधे के लिए जो है वो है प्रूनिंग। जैसे ही फ्लावर्स आकर चले जाते हैं मैं प्रूनिंग कर देती हूँ। इससे प्लांट में ग्रोथ बहुत ज़्यादा अच्छी से होती है और प्लांट बहुत ज़्यादा बुशी होता है। जितना बुशी प्लांट होगा उतनी ज़्यादा कलियाँ आएंगी और उतनी ज़्यादा flowering होगी। पॉटिंग सॉइल, फर्टिलाइज़र वगैरह की डिटेल वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर करें।